सल्मान खान की इस साल की इद रिलीस ट्यूब लाइट ने वीकेंड पर तो काफी अच्छा प्रदर्शन किया ही था पर सबकी नजरे सोम वार यानी इद पर टिकी हुई थी जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं कि सल्मान खान की फिल्मों को इद पर ज्यादा प्रेफरेंस मिलती है पर इस बार कुछ अलग ही हुआ जी हां मंडे यानी इद पर इस फिल्म ने लगबग 19.09 करोर के आसपास की कमाई करते हुए अपने टोटल को 83.86 करोर तक पहुचा हाला कि इस दिन मॉर्णिंग शोज में 25 प्रतीशत उक्युपेंसी हमें देखने को मिली लेकिन दुपहर तब मुस्लिम आउडियन्स की वज़े से इस दिन काफी उक्युपेंसी बढ़ गई थी वेल जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ट्यूब लाइट एक आउट अउट अब बॉक्स फिल्म है लेकिन इसके बावजूद सल्मान की इस फिल्म को दर्शकों से काफी प्यान मिल रहा है और सल्मान के मिलियन डॉलर क्यूटनेस पर तो सभी दिल हार रहे है